नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन इन दिनों काफी ज्यादा चर्चा में छाई हुई हैं। दरअसल उन पर मुंबई में बुजुर्ग महिला पर गाड़ी चढ़ाने और नशे में धुत होकर मारपीट करने का आरोप लगाया गया। अब इस पूरे मामले का वीडियो सामने आ चुका, जिसके बाद मुंबई पुलिस ने बयान जारी करते हुए सभी आरोपों को खारिज कर दिया है। अब ऐसे में जो वीडियो 1 जून को सामने आया था उसमें देखा जा सकता था कि कैसे बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन को बकायदा एक खास समुदायों की ओर से घेर लिया जाता है और कहीं ना कहीं उनकी मॉब लिंचिंग करने की कोशिश की जाती है। एक्ट्रेस बार-बार ये दरख्वास्त करती है कि वो उन्हें टच मत करें, उनके साथ मारपीट मत करें, लेकिन इसके बावजूद उनके फोन को खींचने की कोशिश की जाती है, उनके कमीज को खींचने की कोशिश की जाती है। ये तमाम चीजें जो है वो वायरल वीडियो में दिखाई देता है। ऐसे में आरोप लगाया गया कि जो रवीना टंडन की गाड़ी है वो किसी बुजुर्ग महिला को टक्कर मारती है, जिसकी वजह से वो महिला घायल हो गई। लेकिन जैसे ही CCTV फुटेज सामने आता है उसके बाद इस पूरे मामले को लेकर के सच्चाई सामने आती है और जैसा कि मुंबई पुलिस ने खुलासा किया और इन तमाम आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया। उन्होंने कहा कि ना तो रवीना टंडन की गाड़ी से किसी महिला को कोई टक्कर लगी है और ना ही रवीना टंडन उस वक्त नशे में धुत थी। आपको बता दें कि अब इस पूरे मामले को लेकर के बॉलीवुड एक्ट्रेस और इसी के साथ ही मंडी लोकसभा सीट से BJP प्रत्याशी कंगना रनौत भी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करती हुई नजर आ रही हैं। आपको बता दें कि बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन से जुड़े मारपीट के मामले में अलग-अलग एंगल्स से वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस का बयान सामने आया है। इस बयान को सोशल मीडिया पर एक्ट्रेस ने खुद शेयर किया है और अपनी बिन बोले मामले में पूरी सफाई पेश कर दी है। दरअसल आपको बता दें कि सोशल मीडिया साइट एक्स पर रवीना टंडन ने एक पोस्ट किया और पोस्ट के मुताबिक जोन 9 के डीसीपी राज तिलक रोशन ने यह बताया कि इस मामले में शिकायतकर्ताओं ने फर्जी जानकारी दी थी। पुलिस ने सारी CCTV फुटेज चेक की है और पाया कि अभिनेत्री का ड्राइवर कार रिवर्स कर रहा था ताकि सड़क से गाड़ी सोसाइटी में जाए। उसी समय परिवार भी उसी लेन से जा रहा था। इस दौरान परिवार ने गाड़ी रोकी और कहा कि ड्राइवर को गाड़ी पीछे करने से पहले चेक करना चाहिए। इसी के बाद उनके बीच ये सारा बवाल शुरू हुआ, जिसे कि आप इस वक्त सोशल मीडिया पर देख सकते हैं, जो कि काफी ज्यादा वायरल फुटेज भी है। इसके बाद डीसीपी ने आगे यह भी बताया कि इसी बात के बाद ये बहस और ज्यादा बढ़ी और बात गाली गलौच तक आ गई। इतने में रवीना टंडन भी स्पॉट पर पहुंची कि ना जाने ड्राइवर के साथ कैसी बहस हुई। अभिनेत्री ने ड्राइवर को भीड़ से बचाने का प्रयास किया, लेकिन भीड़ उल्टा उनके ऊपर ही टूट पड़ी। बाद में रवीना टंडन और वो परिवार दोनों साथ में थाने गए और लिखित शिकायतें दी। बाद में दोनों ने निर्णय लिया कि उन्हें मामला नहीं दर्ज कराना। इस पोस्ट के मुताबिक डीसीपी राज तिलक रोशन ने यह बताया की जो घटना हुई उसमें कोई घायल नहीं हुआ है और CCTV फुटेज चेक कर ली गई है। और कार ने किसी को नहीं मारा है, ना ही अभिनेत्री नशे में चूर थी। ड्राइवर और अभिनेत्री के ऊपर जो आरोप लगाए गए हैं वो सारे फर्जी थे। यानी कि पुलिस ने यहाँ पर पूरी तरीके से क्लियर कर दिया कि उस वक्त एक्ट्रेस रवीना टंडन जो है वो नशे की हालत में नहीं थी और ना ही उनकी गाड़ी से किसी को टक्कर लगी है। वहीं दूसरी तरफ कंगना रनौत ने अपने social media site Instagram story पर यह लिखा कि रवीना टंडन जी के साथ जो भी हुआ वो बहुत चिंताजनक है। अगर उस ग्रुप में पांच छह लोग और होते तो पीट पीट करके उनकी हत्या कर देते। अब इस तरीके के रोड रेज जैसी घटनाओं की निंदा करते हैं, उन लोगों को फटकार लगाई जानी चाहिए, उन्हें इस तरीके के हिंसक और दुर्व्यवहार से बचना चाहिए। आपको बता दें जिस तरीके से यहाँ पर देखने को मिला कि बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत ने भले ही रवीना टंडन मामले को लेकर के प्रतिक्रिया दी हो, लेकिन इसके अलावा बॉलीवुड से किसी भी एक्टर या फिर एक्ट्रेस की ओर से कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। और ये वीडियो जो है वो एक जून से ही सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। हालांकि पुलिस ने इस मामले को लेकर के तमाम जांच करने के बाद, CCTV फुटेज खंगालने के बाद अपना बयान जारी किया है, लेकिन इसके बावजूद अभी तक अगर हम कंगना रनौत की बात छोड़ दें तो किसी भी एक्टर ने इस मामले को लेकर के प्रतिक्रिया जाहिर नहीं की है। शुरू में लोगों ने अंदाजा लगाया कि शायद सच में एक्ट्रेस ने ऐसा किया होगा, लेकिन बाद में जिस तरीके से कई जो वीडियोस आए थे उसके बाद जो CCTV फुटेज आया उसमें यह क्लियर दिखाई दिया कि कैसे अभिनेत्री ने इस पूरे मामले में कुछ नहीं किया। ना तो उनकी कार टकराई थी, ना कि किसी को चोट आई और ना ही कार के द्वारा चिल्ला चिल्ला कर लगाए गए आरोप पूरी तरीके से फर्जी थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक घटनास्थल मुंबई का बांद्रा इलाका है जहां विवाद हुआ। वहां रवीना टंडन का बंगला है। रवीना का ड्राइवर कार को रिवर्स गियर में डालकर बंगले में ले जाने की कोशिश कर रहा था और इसी दौरान एक दूसरी कार रवीना के बंगले के बाहर पहुंच गई। इस कार में मोहम्मद नाम का व्यक्ति अपने परिवार के साथ सवार था। उसने आरोप लगाना शुरू कर दिया कि रवीना टंडन की कार ने उसकी गाड़ी को टक्कर मारी थी। गौर करने वाली बात यह है कि अगर CCTV फुटेज में आप देखें तो गाड़ी को टक्कर नहीं लगी थी। मोहम्मद ने यह भी दावा किया कि टक्कर की वजह से उसकी भतीजी अम्मी और उसकी जो बहन है वो घायल हो चुकी थी। अब इस घटना का सैंतालीस सेकेंड का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ। रवीना टंडन पर लगे आरोपों पर खबरें भी मीडिया में खूब चलाई गई। वहीं दो जून यानी कि रविवार को इस मामले पर अमित चौधरी नाम के एक Twitter यूजर ने एक नई वीडियो डाली। वीडियो में दिखाई दिया कि रवीना टंडन को एक भीड़ ने घेर रखा है और इस भीड़ में पुरुष के साथ कुछ महिलाएं भी दिखाई दे रही हैं। भीड़ रवीना टंडन पर टक्कर मारने का आरोप लगा करके उन्हें पीटने पर आमदा नजर आती है। रवीना टंडन खुद को बचाने की कोशिश करते हुए वीडियो बना रही थी और इसी जद्दोजहद करती हुई रवीना को वीडियो में हाथ नहीं लगाना, धक्का मत दो, प्लीज मुझे मत मारो जैसे तमाम गुजारिश करते हुए आप साफ सुन सकते हैं। हालांकि उनकी मिन्नत का हमलावर भीड़ पर कोई असर नहीं पड़ा। उल्टे हमलावर भीड़ में मौजूद महिला को यह कहते सुना गया कि तुम्हें रात तो जेल में बितानी पड़ेगी, मेरे नाक से खून बह रहा है। वो महिला रवीना टंडन पर खुद को पीटने का आरोप लगा रही थी और महिला के साथ मौजूद शोरगुल करता एक युवक रवीना टंडन पर नशे में होने का आरोप लगाता सुनाई दे रहा है। उसका आरोप था कि रवीना टंडन की वजह से उसकी मां के सिर पर चोट लगी है। अब जो यूजर हैं अमिताभ चौधरी, उनके द्वारा एक CCTV फुटेज भी ठीक अगले पोस्ट में शेयर किया जाता है और इसी CCTV फुटेज में दिखाई देता है कि एक्ट्रेस की कार से किसी को टक्कर नहीं लगी है और मुंबई पुलिस के डीसीपी राज तिलक ने भी किसी महिला के सिर में चोट लगने जैसे दावों का खंडन किया है। इसके अलावा टाइम्स ऑफ India ने भी दावा किया है कि रवीना टंडन के नशे में होने जैसे आरोप असत्य और पूरी तरीके से निराधार है। मुंबई पुलिस को अभी तक रवीना टंडन या मोहम्मद के परिवार की ओर से कोई शिकायत नहीं मिली है। यानी कि स्पष्ट जो वीडियो वायरल हो रहा था सोशल मीडिया में, उसकी सच्चाई कुछ अलग ही नजर आई। पहले तो लोगों को लगा कि हो सकता है इस मामले में कोई सच्चाई हो, क्योंकि पिछले कई दिनों से ऐसे रोड रेस के केसेस आ रहे हैं जहां पर लोग जो है ड्रिंक करके गाड़ियां चलाते हुए नजर आते हैं और उनसे कुछ लोगों को चोट होती है। लेकिन अगर हम इस केस की बात करें तो इसके बाद CCTV फुटेज आता है जिससे स्पष्ट दिखाई देता है कि कैसे इस पूरे मामले को लेकर के कोई भी यहां पर किसी भी तरीके की ना तो टक्कर लगी ना तो कोई घायल हुआ। सिर्फ और सिर्फ ये पूरा मामला जो है वो झूठा आरोप रवीना पर लगाया गया था, जिसको लेकर के मुंबई पुलिस ने पूरा खंडन किया और अब तो CCTV फुटेज भी सोशल मीडिया पर वायरल है। इसके अलावा आप भी आप मोबाइल फोन पर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं जो सोशल मीडिया इस वक्त, जो CCTV इस वक्त आपके फ्रंट में दिखाई दे रहा है कि वहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि ऐसी कोई भी चीजें नहीं हो रही है। इसके बावजूद लगातार ये सवाल उठ रहा है कि आखिर जिस तरीके से रवीना टंडन को परेशान करने की कोशिश की, उनके साथ मॉब लिंचिंग करने की कोशिश की, तो आखिर बॉलीवुड के किसी भी एक्टर या एक्ट्रेस ने इसके खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठाई? अगर हम कंगना रनौत की बात छोड़ दें तो कोई भी ऐसा सामने नहीं आया जिसने रवीना टंडन के साथ हुए इस बर्ताव को लेकर के आवाज उठाई हो। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।